तो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाली बहुत ही इजी पीजी सी एक हेयर स्टाइल शेयर करने वाली हूँ, जिसे आप गजरा के साथ भी कैरी कर सकते हो। एंड इसे क्रिएट करने के लिए आपको आ, कोई भी डोनट बन, हेयर टूल या फिर हेयर को क्रीम करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये वाली हरियाली तीज और Hartalika Teej special makeup look share करने वाली हूँ, जिसे मैंने बहुत ही अफोर्डेबल कुछ प्रोडक्ट्स के साथ क्रिएट किया है। तो गाइस अगर आप जानने के लिए इंटरेस्टेड हो तो चलो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बायोडर्मा की फेस क्लिनजर से अपनी फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है। तो आप देख सकते हो ये है बायोडर्मा की एक क्लींजिंग जेल और ये काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन को एक सूदिंग तरीके से क्लीन करता है, रिस्टोर करता है आपकी स्किन की लिपिड्स को एंड प्रोटेक्ट भी करता है। And very dry irritate atopic sensitive skin के लिए ये बहुत अच्छे से काम करता है। सो गाइस इसमें आपको मिलता है 200 हंड्रेड ml of product और इस क्लींजर से ही मैंने बहुत अच्छे से अपनी फेस को सबसे पहले क्लीन कर लिया है। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी वाली एक लाइट एक्वा ब्लू कलर में है एंड कंसिस्टेंसी बिल्कुल जेल फॉर्म में है बट बहुत ज़्यादा लिक्विडी है, रनी है। तो सबसे पहले फेस को बहुत अच्छे से मैंने वेट कर लिया एंड इसके बाद इस तरीके से इस क्लींजिंग जेल से बहुत अच्छे से अपनी फेस को क्लीन कर लिया है। और इस तरीके से करने के बाद मैंने बहुत अच्छे से नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर लिया है। Then मैं मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लूँगी और इसके लिए भी मैंने बायोडर्मा का ये वाली एटोडर्म क्रीम अप्लाई किया है अपनी स्किन में और ये भी normal to dry sensitive skin के लिए बहुत अच्छे से काम करती है, स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करती है, रिपेयर करते हैं एंड एक सूदिंग इफेक्ट देता है, बहुत अच्छे से स्किन को प्रोटेक्ट करता है। इसमें भी आपको two hundred M L of product मिलता है एंड दोनों ही प्रोडक्ट की शेल्फ लाइफ है थ्री इयर्स की। तो ये वाले प्रोडक्ट्स मुझे रिसेंटली मेरी पीआर में रिसीव हुआ है एंड ये बहुत अच्छे से काम करता है गाइस। तो क्रीम को मैंने इस तरीके से अप्लाई कर लिया। इन क्रीम में कोई भी फ्रेगरेंस नहीं है एंड बहुत अच्छे से काम करता है, बहुत ईजिली एब्जॉर्ब हो जाता है एंड मेरी स्किन टाइप बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मेरी स्किन के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। तो अगर आपको ये वाले क्रीम्स लेना है, ये वाले क्रीम एंड फेस वॉश लेना है तो आप मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट कर सकते हो। सारे डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे एंड लिंक को क्लिक करके और भी डिटेल्स आप ले सकते हो। तो इसके बाद मैंने अपने आईब्रोज को फिल एंड ड्रॉ कर लिया है एचआर की आईब्रो किट से डार्कर शेड को पिक करते हुए। Then मैंने यहाँ पे पर्पल की ये वाली कंसीलर पैलेट यूज़ किया है एंड इस पैलेट में से ये वाली शेड को पिक करके एक फ्लैश ब्रश की हेल्प से मैंने अपने आईब्रोज को सबसे पहले डिफाइन किया है। तो ये वाली कंसीलर पैलेट भी बहुत अफोर्डेबल है एंड बहुत ही क्रीमी फार्मूला है, ड्राई स्किन टाइप के लिए बहुत अच्छे से एंड बेस्ट तरीके से काम करता है। तो अगर आप इस तरह के कंसीलर पैलेट लेना चाहते हो तो डेफिनेटली ले सकते हो क्योंकि ये मल्टी लाइक मल्टीपर्पज़ वे में काम करता है। एंड सेम कंसीलर शेड को ही मैंने अपनी फिंगर की हेल्प से पिक करके पूरे आईलिड एरिया पे अप्लाई कर लिया as my eyeshadow base and बहुत अच्छे से एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप कर लिया ताकि एक्सेस प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाए। Then Swiss beauty की ट्रांसलूसेंट सेटिंग पाउडर से मैंने अपने आई शेडो बेस को बहुत अच्छे से सेट कर लिया है।
एंड इसके बाद मैंने आई शेडो के लिए यूज़ किया है आई एचर की ये वाला आई शेडो पैलेट और ये वाला आई शेडो पैलेट बहुत अफोर्डेबल है, लेकिन बहुत अच्छे से काम करता है। तो सबसे पहले मैंने इस पैलेट में से ये वाला जो डार्क ब्राउन शेड है, इसे पिक करके इस तरीके से एक फ्लफी आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से outer corner and crease line को फोकस करते हुए सर्कुलर मोशन में ब्लेंड कर लिया as my transition shade. Then again same palette से ये वाला जो गोल्डन शेड है, इसे एक फ्लैशर ब्रश की हेल्प से पिक करके जैसे हम कट क्रीज ड्रॉ करते हैं तो उस तरीके से इनर कॉर्नर से मिडिल आइलिड से थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट तक इस तरीके से अप्लाई कर लिया है, ताकि एक कट क्रीज वाली इफेक्ट है। देन मैंने सेम पैलेट से ग्रीन शेड को पिक करके सबसे पहले ब्रश की हेल्प से ब्लेंड किया है, देन फिंगर की हेल्प से गोल्डन शेड के साथ मिक्स करते हुए इस तरीके से मिडिल आईलिड पर थोड़ा सा अप्लाई किया है। देन सेम पैलेट से ये जो ब्लैक शेड है, इसे पिक करके अगेन सेम ब्रश की हेल्प से ही आउटर कॉर्नर में ग्रीन शेड को थोड़ा सा ज़्यादा डिफाइन किया है और बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है क्रीज लाइन पे भी थोड़ा सा। एंड इसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ग्लिटर अप्लाई किया है, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको ग्लिटर्स पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे golden glitter shade and green shade को मिक्स करके अप्लाई किया है। देन मैंने यहाँ पे लैक्मे की इंस्टा लाइनर से इस तरीके से एक बेसिंग सॉरी बेसिक से विंग लाइनर ड्रॉ किया है। तो कुछ इस तरीके से आप थोड़ा सा थिकली भी अप्लाई कर सकते हो या फिर बिल्कुल थिन तरीके से भी अप्लाई कर सकते हो, ये टोटली आपकी पसंद पे डिपेंड करता है। देन मैंने यहाँ पे प्राइमर अप्लाई किया है और मैंने यहाँ पे आईबा की फ़ोटो परफेक्ट सॉरी परफेक्ट प्राइमर को इस तरीके से टी जोन एरिया में फोकस करके पूरे फेस में ब्लेंड कर लिया है। और ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है तो किसी भी स्किन टाइप के लिए बहुत अच्छे से काम करता है। देन मैंने यहाँ पे फाउंडेशन के लिए मिलानी की फाउंडेशन अप्लाई किया है, इसमें मेरा शेड नंबर है सैंड बेज। तो इसे कुछ इस तरीके से डॉटर करके पूरे फेस और नेक एरिया पे अप्लाई करने के बाद एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से डैप डैप करके ब्लेंड कर लिया है। ये वाली फाउंडेशन भी ड्राई स्किन टाइप के लिए बहुत अच्छे से काम करता है, लेकिन ऑयली स्किन टाइप वाले भी इसे ट्राई कर सकते हो अपने हिसाब से मॉइस्चराइजर अप्लाई करने के बाद। देन सेम कंसीलर पैलेट से ये वाला जो बिल्कुल हाईलाइटिंग वाली कंसीलर शेड है, इसे पिक करके एक ब्रश की हेल्प से मैंने इस तरीके से अप्लाई किया है जहाँ जहाँ मुझे अपने फेस को हाईलाइट करना है उन एरियाज पे। Then same damp beauty blender की हेल्प से अगेन डैप डैप करके ब्लेंड कर लिया है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कंसीलर हो या फिर फाउंडेशन, आपको हमेशा डैप डैप करके ही ब्लेंड करना है, जल्दी जल्दी में ड्रैग नहीं करना है। इससे मेकअप प्रोडक्ट्स अपनी जगह से हटकर बहुत ज़्यादा केकीनेस दिख सकता है फेस में, तो इस तरीके से डैप डैप करके ही अप्लाई करना है। देन सेम सेटिंग पाउडर से ही मैंने इस तरीके से सेट कर लिया है। पहले मैंने बेकिंग के लिए सबसे पहले जहाँ जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया है उन एरियाज़ पे अप्लाई कर लिया है। देन कुछ टाइम के लिए छोड़कर मैंने यहाँ पे कंटूरिंग की है और इसके लिए मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की स्कल्प्ट लिप्ट कंटूर पैलेट को यूज़ किया है। इसमें से ब्राउन शेड को पिक करके इस तरीके से hollow of the cheeks, jaw line, forehead and अपनी नोज़ को मैंने कंटूर किया है।
एंड कंटूरिंग के बाद मैंने इस तरीके से डस्ट आउट कर लिया है जो भी एक्सेस पाउडर था और पूरे फेस में ब्लेंड कर लिया ताकि पूरे फेस के बेस मेकअप बहुत अच्छे से सेट हो जाए। एंड नेक एरिया पे भी सेम लूज पाउडर से ही मैंने अपनी मेकअप को सेट किया है। देन मैंने अपने मार्स की ग्लो ऑन ब्लशर पैलेट से ये वाला जो ब्लशर शेड है इसे पिक करके अपनी चिक्स एरिया पे अप्लाई किया है। देन मामा अर्थ की काजल को इस तरीके से मैंने अपनी वाटर लाइन एंड अपनी अपर वाटर लाइन वाटर लाइन पे टाइट लाइन किया है। तो क्या हो रहा है पता नहीं। इसके बाद मैंने यहाँ पे सेम आई शेडो पैलेट से ही ग्रीन शेड को पिक करके इस तरीके से लोअर लैश को स्मज किया है। देन सेम ब्राउन शेड को पिक करके इस तरीके से लोअर लैश को अगेन ब्लेंड कर लिया है ताकि बहुत ही नेचुरल वाली एक स्मोकी लुक इफेक्ट आए। देन मैंने यहाँ पे रेवोल्यूशन की ये वाला जो हाईलाइटर कीट है इसे इस तरीके से अपनी cheek bones, cupid bow, chin, nose and अपनी आइज की इनर कॉर्नर्स एंड अपने ब्राउ बोन्स पे अप्लाई किया है। एंड देन मैंने यहाँ पे मार्स की ये वाला मस्कारा अपनी अपर एंड लोअर लैशेस पे दो से तीन कोट अप्लाई कर लिया है। देन यहाँ पे मैंने अपनी पूरी मेकअप को सेट करने के लिए अपनी पूरे फेस में रोज़ वाटर टोनर को स्प्रे कर लिया है। आप चाहे तो मेकअप सेटिंग स्प्रे यूज़ कर सकते हो। इसके बाद लिप्स के लिए मैंने यहाँ पे मिलानी आमोर मैट गॉर्जियस शेड को अप्लाई किया है। ये वाली शेड बहुत ज़्यादा अच्छी है और मुझे बहुत अच्छी लगती है वाली शेड। तो आप देख सकते हो लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद चार चांद लग जाती है मेकअप लुक पे, क्योंकि लिपस्टिक से पहले जितना भी आप मेकअप कर लो अच्छी नहीं दिखती है। तो इसके बाद मैं अपनी हेयर स्टाइल के लिए सबसे पहले अपनी क्राउन सेक्शन में इस तरीके से जस्ट बहुत ही रैंडम तरीके से हेयर को पिक करके अपनी एक यहाँ पे पफ बना लूँगी। बहुत ही सिंपल सी, बहुत ही लो वाली पफ बनाऊँगी। अगर आपको हाई पफ पसंद है और अगर आप बैक कॉम्बिंग करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, या फिर पफ के लिए जो पफ क्लिप आते हैं उसे भी आप ट्राई कर सकते हो। देन फ्रंट पोर्शन में इस तरीके से हेयर को roll and twist, roll and twist करते हुए पीछे ले जाकर सिक्योर कर लिया मैंने बॉबी पिन की हेल्प। एंड सेम तरीके से मैंने दूसरी साइड पे भी हेयर को रोल एंड ट्विस्ट करते हुए पीछे ले जाकर सिक्योर किया है। देन पीछे की सारी हेयर को एक रबर बैंड की हेल्प से इस तरीके से जस्ट हम जैसे टक करते हैं उस तरीके से टक कर लिया है। एंड देन इसको उल्टा करके कुछ इस तरीके से रोल एंड ट्विस्ट कर लिया है। बिल्कुल सेम तरीके से आपको करना है अगर आप ये वाली हेयर बन क्रिएट करना चाहते हो तो। तो मैंने इस तरीके से दो बार किया है। और इसके बाद जो भी हेयर खुले हुए रहते हैं उसे बहुत ही अच्छे तरीके से रोल करते हुए बिल्कुल जहाँ पे हमने रबर बैंड को लगाया है उस एरिया पे ले जाना है। एंड इस तरीके से हेयर को थोड़ा सा स्प्रेड करते हुए दोनों साइड से बॉबी पिन की हेल्प से सिक्योर कर लेना है। एंड यस दैट्स इट. आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही अच्छी वाली एक बन क्रिएट हो गई है। और इसके बाद मैंने एक यू पिन की हेल्प से ही बिल्कुल मिडिल पोर्शन में हेयर को सिक्योर किया है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से रहे, खुले ना।
तो कुछ इस तरीके से करना है और आप चाहे तो यहाँ पे फ्रेश फ्लावर गजरा वेयर कर सकते हो, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल नहीं था तो मैंने स्किप किया यहाँ पे। और मैंने यहाँ पे आर्टिफिशियल गजरा भी लगाया था, लेकिन वो मैंने सिर्फ फ़ोटो के लिए अप्लाई किया था। और इस तरीके से मैंने सिंदूर के साथ अपनी पूरी लुक को कंप्लीट कर लिया है। So that's it guys, I hope आज की ये वाली जो hariyali Teej Makeup look है आपको पसंद आई होगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है एंड मेरी लुक पसंद आई है एंड अगर आपको लग रहा है कि मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, stay blessed.